नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज इंडिया के लिए बहुत बड़ा दिन है क्योंकि दोस्तों आज हमने एक Autonomous Flying Wing Technology Demonstrator का सफल टेस्ट किया है, या फिर कह सकते हैं कि ऑटोनोमस मोड के अंदर इस फ्लाइंग टेस्ट बेड का एक सफल टेस्ट हुआ है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दोस्तों जो हम हमारे एक अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल जो स्टेल्थ होगा उसका सपना देखते हैं, तो यही दोस्तों उस सपने को पूरा करेगा, या कहें कि हम उस सपने की तरफ आज एक कदम और आगे बढ़ गए जब इस फ्लाइंग टेस्ट बेड का सफल टेस्ट हुआ। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों DRDO ने आज सफलतापूर्वक एक मेडन फ्लाइट टेस्ट किया Autonomous Flying Wing Technology Demonstrator का एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज चित्रदुर्ग से, जो कर्नाटका के अंदर स्थित है। सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया एक अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल के ऊपर काम कर रहा है जिसे आप ओरा या घातक के नाम से जानते हैं। ये एक स्टेल्थ ड्रोन होगा या stealth unmanned combat aerial vehicle होगा, लेकिन अभी दोस्तों इसकी टेक्नोलॉजी को वैलिडेट करने के लिए और इसके सिस्टम्स को वैलिडेट करने के लिए एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर बनाया गया है और उसके टेस्ट चल रहे थे। और आज DRDO ने पहली बार इसे Autonomous Mode के अंदर फ्लाई करवाया और DRDO ने अपनी स्टेटमेंट में कहा है कि जब इसका Autonomous Mode के अंदर टेस्ट किया गया तो इसकी फ्लाइट पूरी तरह से परफेक्ट रही, जिसके अंदर टेक ऑफ भी शामिल था जो बिल्कुल सही रहा। इसके अलावा इसका नेविगेशन पॉइंट भी सही था, इसने स्मूथ टचडाउन भी किया जब ये वापस जमीन पे आया। और दोस्तों टेक ऑन और टेक ऑफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एयरक्राफ्ट के लिए जब उसका Autonomous Mode के अंदर टेस्ट किया जाता है। और आज का जो फ्लाइट टेस्ट किया गया है ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है क्योंकि दोस्तों ये हमारी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी को प्रूव करेगा, उन्हें वैलिडेट करेगा और साथ ही फ्यूचर का अनमैन्ड एयरक्राफ्ट डेवलप करने में मदद करेगा। और साथ ही दोस्तों जो हमारा सेल्फ रिलायंस का सपना है specially in strategic defence technology के अंदर, उसे भी पूरा करेगा। और इस टेस्ट के सफल होने के बाद में DRDO के चीफ डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने भी वैज्ञानिकों की टीम को बधाई दी और उसके बाद में हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने भी इसके लिए DRDO और सारी टीम को बधाई दी। और डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने स्पेशली DRDO के एफर्ट, जिसमें कि इसका डिज़ाइन डेवलपमेंट और टेस्टिंग शामिल है, इसके लिए उन्हें अप्रिशिएट किया। और दोस्तों अगर हम इस अनमैन्ड एरियल व्हीकल के की पॉइंट की बात करें तो सबसे बड़ी बात है इसे डिज़ाइन और डेवलप किया गया है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट यानी एडीई बेंगलुरु के द्वारा, जो DRDO की एक प्रीमियर रिसर्च लेबोरेटरी है। और इस अनमैन्ड एरियल व्हीकल को पावर मिलती है एक स्मॉल टर्बोफैन इंजन से। और इसके अलावा इसके air frame, under carriage, entire flight control system और इसके एवियोनिक्स को हमने लोकली ही डेवलप किया है, यानी कि दोस्तों इसका मैक्सिमम सिस्टम इंडिजिनसली डेवलप है। तो आज के टेस्ट के बाद दोस्तों इंडिया ने बहुत बड़ी सफलता को छुआ है और जल्द ही दोस्तों इसके आगे के टेस्ट भी पूरे होंगे। धन्यवाद, जय हिंद।